रिसेंटली मैंने एक स्टूडेंट से इंस्टाग्राम में बात किया था, उसका बोर्ड्स में 94% आया, लेकिन सीयूईटी एग्जाम के first paper that is English में वो एग्जाम सेंटर पहुंच ही नहीं पाई, क्योंकि google मैप्स में उसका कहीं और दिखा रहा सेंटर और वो कहीं और पहुंच गई। google मैप में गलत दिखा रहा था बेसिकली। भाई लिटरली बोलता हूँ, वो इतना ज़्यादा मायूस थी, इतना ज़्यादा डिप्रेस थी ना, मैं बोल भी नहीं सकता आप लोग को। लेकिन क्या CUET exam is the end? अगर आप लोग को SRCC नहीं मिला, हिंदू नहीं मिला, हंसराज नहीं मिला, क्या एंड हो जाएगा? देखो यार, मैं आपको दिल से एक चीज़ बात समझाना चाहता हूँ। कॉलेज ना एक जरिया है, एक प्लेटफॉर्म है। हाँ, आप लोग का सक्सेस होने का चांसेस ज़्यादा बढ़ जाती है SRCC, हिंदू, हंसराज में, क्योंकि उसका एनवायरनमेंट है। लेकिन क्या आपको सक्सेस नहीं मिलेगा अगर आप एक्स वाई जेड कॉलेज से पास आउट होते हो तो? This is very wrong. देखो यार, आपको ऊपर डिपेंड करता है आप लोग सक्सेस होना चाहते हो कि नहीं। मेरा 2 साल कंप्लीट होने जा रहा है कॉर्पोरेट वर्ल्ड में, और मैं आप लोग को ऐसे ऐसे सीनियर्स से मैंने मिला है जो simply DUSOL, NCWEB, open learning से, इग्नो से पास आउट होके बहुत एक अच्छा लेवल में करोड़ों का पैकेज में वो कमा रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास स्किल है, उनके पास राइट नॉलेज है। देखो, और मैं इस वीडियो में आप लोग को दिल से बोलना चाहता हूं, सीयूईटी में जो हुआ हुआ, अगर आपका खराब गया डजेंट इवन मैटर, आपका अच्छा गया डजेंट इवन मैटर, क्योंकि एट द एंड आपका स्किल मैटर करेगा। आप लोग को SRCC में ना 700 प्लस स्टूडेंट होता है एक बीकॉम ऑनर्स का डिग्री के लिए, एक कोर्स के लिए, तो उसमें भी टॉप 1% ही हाईएस्ट पैकेज ग्रैब कर पाते हैं। क्योंकि मैं बिजनेस एनालिस्ट बन चुका हूं as a Paytm, I was handling a national project all over India को मैं हैंडल कर रहा था, उसको मैं लॉन्च किया हूं, लाइव किया हूं। जब आप लोग दिल्ली मेट्रो आओगे ना, क्यूआर टिकटिंग वो मैंने लॉन्च किया। और अभी मैं डेलॉइट में काम कर रहा हूं as a global business taxation, क्योंकि मेरे पास एक राइट नॉलेज है आप लोग को गाइड करने के लिए कि कौन से स्किल्स आपको एक्वायर करना चाहिए, और अभी से एक्वायर करना चालू कर दो ना, आप लोग टॉप 1% स्टूडेंट बन जाओगे। आप वो स्टूडेंट बन जाओगे जो आप SRCC स्टूडेंट्स को भी पीछे छोड़ सकते हो। तो बकल अप यार, अगर आप सीयूईटी एग्जाम खराब गया ना, डजेंट मैटर, ड्रॉप लेने से अच्छा ना जो मैं स्किल्स के बारे में बताने वाला हूं उसको अगर आपने एक्वायर कर लिया, यू विल रॉकेट। तो मैं आप लोग को 100% गारंटी देता हूं, आप इस वीडियो में बने रहिए। आपको मैं ऐसा स्किल्स शेयर करने वाला हूं जो आपको टॉप 1% बना देगा और आपको करोड़ों का पैकेज भी लगा सकता है। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, लेकिन देखो और आपको मैं स्किल्स बताने वाला हूं, इंटर्नशिप बताने वाला हूं, प्लेसमेंट में पूरा गाइड करने वाला हूं। और फिलहाल के लिए आपका जब तक एक अच्छा कॉलेज में एडमिशन नहीं हो जाता ना, मैं आपका हाथ नहीं छोड़ूंगा, ये मेरा वादा है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप में से 80% ऐसे सब्सक्राइबर है जो चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखे। और अगर आपको कोई भी डाउट है ना, अगर आपको मेरे से बात करना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करिए, क्योंकि मैं वहां पे आप लोग को सारा डाउट जो है वो क्लियर करता हूं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। First and most important skill that is future forecasting. देखो यार, आप लोग किस तरीके से फ्यूचर फोरकास्ट कर सकते हो एक बिजनेस के लिए। एक बिजनेसमैन, मान लो मैं सीईओ ना, मैं चाहता हूं कोई भी मेरे बिजनेस में जुड़े तो वो फ्यूचर देख पाए, किस तरीके से फ्यूचर कमा पाए। कोई भी एक प्रोजेक्ट लॉन्च करता हूं, कोई भी एक बिजनेस चालू करता हूं, तो वो कब तक प्रॉफिटेबल हो पाएगा, किस तरीके से वो पैसा कमाएगा, किस तरीके से वो बजट करना चाहिए, किस तरीके से फोरकास्ट करना चाहिए। तो आप लोग को फाइनेंस किस तरीके से उसका फाइनेंस मॉडलिंग होना चाहिए, सारा चीज आना चाहिए एक कॉमर्स के बंदे को, एक फाइनेंस के बंदे को। तो अगर आपका फाइनेंस से बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो आपको फाइनेंशियल मॉडलिंग, फ्यूचर फोरकास्टिंग और बजटिंग, ये तीन फीचर्स, तीन स्किल्स जो है वो आपको आने चाहिए, क्योंकि ये फ्यूचर में बहुत ज़्यादा काम आएगा। अब आपको मैं एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं। क्या आप लोग उस बंदे को, अब मान लो कि मैं एक सीईओ हूं, मैं दो बंदा को हायर करता हूं, एक बंदा जो सिर्फ TDS compliance, income tax return बढ़ेगा, जीएसटी बढ़ेगा, बाकी सारे कंप्लायंस देखेगा, लेकिन दूसरा बंदा वो है जो कंसल्टेंट बनेगा, मेरा टेन एक्स प्रॉफिट को हंड्रेड एक्स प्रॉफिट करेगा। तो मैं किसको सबसे ज्यादा पैसा दूंगा? ऑफकोर्स मैं सेकंड को दूंगा, क्योंकि आप लोग को अंदर से पता चल गया, क्योंकि वो मेरा बिजनेस बढ़ाएगा। जो मेरा बिजनेस बढ़ाएगा उसको ही मैं सबसे ज्यादा पैकेज दूंगा ना। तो TDS compliance, income tax return, GST जो बढ़ता है उसको मैं वन लाख रुपीस दूंगा, बट जो मेरा टेन एक्स करेगा बिजनेस उसको मैं फिफ्टी लाख, सिक्सटी लाख तक दूंगा। ये होता है असली कंसल्टेंट का बिजनेस। अब आप लोग कैसे सीख सकते हो? That is business analytics. Now business analytics LinkedIn का most in demanded skill required है। ये आपको हेल्प करता है डेटा को पूरा कंसोलिडेट करके, फेच करके डिफरेंट सोर्सेज से, हेल्प करता है डेटा इनसाइट्स, बिजनेस डिसीजन लेने में, साथ साथ आपको एनालाइज करने में हेल्प करता है किस तरीके से डिमांड है। Now business analytics बहुत ज्यादा अभी आज का डेट में ना बहुत ज्यादा डिमांडिंग और लिटरली हर businessman data analytics, business analytics को चाहता है। तो ये आप लोग कैसे सीख सकते हैं? Business analytics हर फील्ड में रिक्वायर्ड हो, चाहे वो एचआर हो, मीडिया हो, टेलीकॉम है, फाइनेंस हो। आप लोग पूरा स्क्रीन में देख सकते हैं कितना का पैकेज लगता है। यहां सत्य नडेला जी ने बहुत अच्छा तरीके से पूरा डिस्क्राइब किया है फ्यूचर ऑफ Business analytics को। तो Business analytics आपको हेल्प करता है इन्फॉर्म्ड बिजनेस डिसीजन लेने में और आप लोग को बहुत ज्यादा हेल्प करेगा आपका फ्यूचर पैकेज ग्रैब करने में। अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी भी सोच रहे हो तो आप लोग को ये Business analytics बहुत हेल्प करेगा। Now of course आप लोग सोच रहे हो कि कहां से करना चाहिए। rishishood यूनिवर्सिटी ने लॉन्च कर दिया अपना bachelors program in association with KPMG. Now literally बोलता हूँ KPMG is one of the top big fours है, जो ऑफकोर्स डेलॉइट एक है और केपीएमजी एक है। तो केपीएमजी के साथ इन्होंने एसोसिएशन करके बैचलर्स प्रोग्राम लॉन्च किया जो फोर इयर्स का एक्सक्लूसिवली आप लोग को Business analytics सिखाएंगे। ये आपको थियोरेटिकल नॉलेज नहीं सिखाते, ये आपको पूरा प्रैक्टिकल नॉलेज सिखाते हैं, इंडस्ट्री रेडी बनाते हैं। देखो आज का इंडस्ट्री ना बिल्कुल भी ये सोचता है कि आप लोग जैसे ही हायर होते हो किस तरीका से वन एक्स को टेन एक्स कर सको, तो इसीलिए ये आपको फोर इयर्स का प्रोग्राम में बिल्कुल अच्छे तरीका से आपको सिखा देंगे वन एक्स को टेन एक्स करना, इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेना, साथ साथ आपको डेटा इनसाइट्स बनाना। ऑफकोर्स ये केपीएमजी के साथ है तो ट्रस्ट का कोई यहाँ पे इशू ही नहीं होता है। चार साल में आपको बहुत सारे डिफरेंट एस्पेक्ट्स पे बात किया जाएगा, बहुत सारे डिफरेंट एस्पेक्ट्स सिखाया जाएगा। यहाँ पे आपको लाइव क्लास लिया जाएगा विद केपीएमजी फैकल्टी मेंबर्स। ये आपको रियल लाइफ केस स्टडीज के बारे में बताते हैं, जिस तरीके से फूड डिलीवरी ऐप कैसे वर्क करता है, ओटीटी प्लेटफॉर्म किस तरीके से Business analytics लेता है और डिफरेंट केस स्टडीज जैसे आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये सारे पे ये लोग बात करेंगे, आप लोग को समझाएंगे, पूरा आपको एक्सप्लेन करेंगे इकोसिस्टम के बारे में। इंटरनेशनल इमर्शन प्रोग्राम भी चलता है जो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करता है पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, साथ साथ आपका कोर्स डेवलपमेंट और इनसाइट्स लेने में। यहाँ पे अगर आप लोग एनरोल करते हैं तो आपको हर एक स्टूडेंट को एप्पल मैकबुक मिला जाएगा as part of the course. साथ साथ यहाँ पे इंडस्ट्री, इंटर्नशिप और 100% प्लेसमेंट सपोर्ट दिया जाता है। आप लोग को एक चीज अश्योर करता हूं कि ये रेसिडेंशियल प्रोग्राम ना बहुत ज्यादा आपको हेल्पफुल रहेगा आपका फ्यूचर डेवलपमेंट में। अब rishihood यूनिवर्सिटी के कैंपस के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको क्लब्स मिल जाएगा, बहुत अच्छा फैकल्टी मेंबर्स मिल जाएगा, कैंपस लाइफ इसका बहुत अच्छा है, health and wellness, incubators, library etcetera बहुत ज्यादा टॉप नॉच है। ये प्रैक्टिकल नॉलेज पे सबसे ज्यादा फोकस करते हैं, ये थ्योरेटी पे कम फोकस करते हैं, क्योंकि एट द एंड आपको काम करने आना चाहिए। और ये टॉप 50 इंडस्ट्री लीडर्स के साथ, मेंटर्स के साथ, इन्फ्लुएंस के साथ टाई अप्स है, तो आपको डायरेक्ट एक्सेस मिल जाता है टॉप लीडर्स के साथ बात करने का, उनके साथ कम्युनिकेट करने का, अपना आइडियाज शेयर करने का और उनको भी सुनने का। तो आप लोग डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हो टॉप लीडर्स, कंपनी के लीडर्स होते हैं उनसे बात करने के लिए और उनसे इंसाइट्स लेने के लिए। एंड ऑफ कोर्स केपीएमजी के कंसल्टेंट्स है तो आप लोग बातचीत करते रहोगे, उनके क्लास तो आप लोग अटेंड करते ही रहोगे। सो टॉप कंपनी जो बिजनेस एनालिस्ट को हायर करते हैं, जो कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, बिग फोर तो ऑफकोर्स मिलेगा और टॉप कंपनी जैसे google, Microsoft ये सब भी हायर करते हैं। तो आप लोग को जरूर से इसमें अप्लाई करना चाहिए। ज़्यादातर मैं ये बोल दूं कि लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मैंने डाल रखा है, इनका फॉर्म है, जरूर से अप्लाई करेगा। इनका बहुत अच्छा प्रोसेस है। फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए application fee वेवर है, आप लोगों को कोई भी application fee नहीं देने पड़ेगा, लिमिटेड सीट है। और देखो मैं लिटरली बोलता हूँ business analytics आप लोग को सीखनी चाहिए क्योंकि आप लोग को बहुत ज्यादा काम आएगा। जरूर से अप्लाई कर दीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑफकोर्स मैंने डाल रखा है। नेक्स्ट स्किल्स आप लोग को कौन सी सीखनी चाहिए, दैट इज आपका डेटा विजुअलाइजेशन। देखो डेटा विजुअलाइजेशन आप लोग को हेल्प करता है एक बड़ा डेटा में बहुत सारे डेटा आता है जो कि एन नंबर ऑफ डेटा रहता है, उसको विजुअलाइज कैसे करें, उसको ग्राफ्स में कैसे बनाए, उसको एक रीडेबल फॉर्मेट में कैसे बनाए। तो आप लोग को डेटा विजुअलाइजेशन आना चाहिए। आप लोग को एक सॉफ्टवेयर बता देता हूं जो बहुत ज्यादा हेल्प करता है डेटा विजुअलाइजेशन में, दैट इज टैबल्यू। आप लोग google में जाइएगा, टैबल्यू लिखेगा, आप लोग को डिफरेंट वीडियोस मिल जाएगा, आप लोग ऑनलाइन भी सीख सकते हो। ना बेटर है कि आप लोग एक डिग्री ले लो एक या फिर सर्टिफिकेट ले लो जो आपको सीवी में भी काम आ सके। आज के डेट में ना बहुत ज्यादा रूमर फैलता है कि एआई आने के बाद ना जॉब्स चली जाएगी। देखो और पिछले बार भी जब लैपटॉप आया था फर्स्ट ऑफ ऑल या कंप्यूटर इंट्रोड्यूस हुआ था ना, इंडिया में ये अफवाह फैला था कि जॉब्स चली जाएगी, लेकिन जॉब सिर्फ उसका ही गया जिसको कंप्यूटर चलाने नहीं आता। आज का डेट में अगर आपको एआई टूल्स चलाने नहीं आता ना तो आपका जॉब चढ़ जाएगा। आपको एआई टूल्स चलाने आनी चाहिए, ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, आपका काम आसान कर देता है। तो जॉब सिर्फ उसी का जाएगा जो एआई टूल्स से ज़्यादा वेल वर्स्ड नहीं है, जो आता जाता नहीं है एआई टूल्स को चलाना। अगर आपको एआई टूल्स चलाना आ गया तो ऑफकोर्स आपका वैल्यू जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा इन कंपनीज। तो आप लोग एआई टूल्स को सीख सकते हैं, बहुत सारे डिफरेंट एआई टूल्स है। नेक्स्ट आता है आपका prompt engineering. Of course prompt engineering आपको काम करता है एआई टूल्स को चलाना सिखाने में, कमांड देने के लिए। कोई भी चीज़ को कमांड किस तरीके से दे ताकि आपको एक आउटपुट निकल सके, उसको बोलते हैं प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग। आज का डेट में एआई टूल्स चलाने तो आता है लेकिन सही तरीका से चलाने नहीं आता है। प्रॉम्प्ट इंजीनियर्स क्या काम करते हैं, एआई टूल्स को सही तरीका से गाइड करते हैं, किस तरीके से उसको वर्क करना चाहिए, किस तरीके से डिजायरेबल आउटपुट आना चाहिए। तो प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग अगर आपने सीख लिया, फाइनेंस के साथ prompt engineering out of the world, 1% आप लोग पहुंच जाओगे and you can grab a literal crore का पैकेज में। नेक्स्ट आता है आपका डेटाबेस मैनेजमेंट। देखो, और आप लोग को ना डेटा मैनेज करने भी आनी चाहिए बहुत ज़्यादा। जब मैं एज अ बिजनेस एनालिस्ट काम कर रहा था पेटीएम में, तो I was handling all over India का डेटा, जो लोग यूज़ कर रहे थे हमारे प्रोडक्ट, उनका सारा डेटा जो है मेरे पास आ रहा था। कोई भी पेटीएम यूज़र था उसका डेटा भी मेरे पास आ रहा था। तो उसको मैनेज करना, किस तरीके से आप लोग मैनेज कर सकते हो, किस तरीके से एक डिजायरेबल आउटपुट पे लेकर आ सकते हो, एक सही आउटपुट लेकर आ सकते हो, क्योंकि बड़े बड़े लीडर्स क्या चाहते हैं ना कि एक मुझे कम चीज़ दिखे और मुझे सारी चीज़ समझ आ जाए, कम चीज़ में ज़्यादा आउटपुट दिखे, तो वो डेटाबेस मैनेजमेंट होता है। उसको आप लोग कैसे सीख सकते हो, एसक्यूएल और हाइव, ये दो एप्लीकेशन है जो आप लोग चला सकते हो, जो आप लोग सीख सकते हो और आपका बहुत ज़्यादा काम आसान हो जाएगा आपका लिटरली पैकेज में। कहता है आपका इंटर्नशिप्स और स्किल्स आप लोग को कौन-कौन सी करनी चाहिए। देखो, और इंटर्नशिप्स ना आप लोग, मैं आप लोग के लिए जब भी वैकेंसी निकलेगा बिग फोर्स में, top companies में, ऑफकोर्स मैं वीडियो डाल दूंगा और इंस्टाग्राम में स्टोरी डाल देता हूँ। तो आप लोग जो लोग इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो नहीं किए, अगर आपको इंटर्नशिप्स करनी है, राइट स्किल्स करनी है, तो मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर लो। वहाँ पे जब भी वैकेंसी आएगी तो मैं एक स्टोरी डाल दूंगा, साथ साथ एक वीडियो डाल दूंगा, तो आप लोग अपडेटेड रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। लेकिन इंटर्नशिप्स के साथ आप लोग देखो एक्सपीरियंस आता है और अभी का डेट में ना आप लोग जो मैंने स्किल्स बताया है वो ज़रूर से सीखिएगा। लेकिन दूसरी चीज़ ये, आप लोग को इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ना है और साथ साथ करंट अफेयर्स से भी अपडेटेड रहना है। देखो ये दोनों बहुत बेसिक चीज़ है जो आप लोग को हेल्प करता है आपका वैल्यू डेवलपमेंट में, पर्सनालिटी डेवलपमेंट में। जब 10 लोग बात करते हैं, कोई भी बात करता है, तो आप लोग का उसमें वैल्यू आना चाहिए, आप लोग को इनपुट आना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि जीडीपी पे बात कर रहे हो और आपको जीडीपी का फुल फॉर्म तक भी नहीं पता। तो जितना आप लोग न्यूज़पेपर और अपडेटेड रहेंगे अपने करंट अफेयर से, उतना आपके लिए भी एक हेल्पफुल रहेगा, एक इंपैक्ट डालने में, पॉजिटिव इंपैक्ट डालने में भी आपका हेल्प करता है। देखो एक छोटा सा कन्वर्सेशन में ना बहुत सारे लोगों को पता चल जाता है कि वो कितना पानी में है, कितना नॉर्मल समझ ही गए होंगे। तो आप लोग को मैं टॉप स्किल्स बता दिया हूं। अगर आपको प्रोफेशनल स्किल्स जाननी है तो आप ये वीडियो जरूर से देख सकते हैं, जहां पे मैंने प्रोफेशनल कोर्सेज बताया अदर देन सी आप लोग क्या-क्या कर सकते हो। तो ऑफकोर्स बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल ऐड चीज़ करता हूं मैं आप लोग का लाइफ में। उसके लिए बस मैं एक चीज़ चाहता हूँ, दैट इज चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। तो मैंने इतना चीज़ों पे बात किया, इतना सारी चीज़ें स्किल्स शेयर किया। आप लोग कौन सा स्किल को एक्वायर करना चाहते हो, कितना का पैकेज आप लोग एम कर रहे हो, ज़रूर से मुझे बताइएगा। देखिए, और मैं जाते जाते ना आपको सिर्फ एक दिल की बात बोलना चाहता हूँ। लिटरली मेरा 2 साल हो गया अपना कॉर्पोरेट का लाइफ जी के। मैंने ऐसे ऐसे फ्रेंड से बात किया है, ऐसे ऐसे कलीग से बात किया है जो इग्नो से आया है और लिटरली बहुत अच्छा नॉलेज है, क्योंकि उनका ना डिपेंड करता है कि वो लोग जीना चाहते हैं कि नहीं एक एवरेज लाइफ। अगर आपने ये सोच लिया ना कि आप एक एवरेज लाइफ नहीं जीना चाहते, आपको पूरा दुनिया भी अगर आपको फेलियर मानता है ना, तो भी आप लोग एक दिन ना एक दिन आपका बैट में लगेगा, मिडल ऑफ द बैट लगेगा और सिक्स जाएगा। बस वो आपको पेशेंस रखना है, आपको कंसिस्टेंसी रखना है।
देखो, और जब आप लोग जन्म लेते हैं तो आपका पेरेंट्स तो नहीं सोचा था कि आप लोग एक एवरेज लाइफ जियोगे, तो आप लोग हार क्यों मान रहे हो? अभी के लिए आपको सिर्फ अपना पेन उठाना है और दुनिया को प्रूव करना है कि यू कैन डू इट. और वो ऐसे वैसे नहीं, एग्जाम से देखे नहीं, अपना स्किल सीख के। देखो, बहुत सारे ऐसे आपको न्यूज़ में मिलेगा जहाँ पे एक आईएएस ऑफिसर बताता है कि class 12 में उसका 56% आया, 43% आया। कोई एक ऐसा स्टूडेंट है जिसको मैंने अभी रिसेंटली पढ़ा है जो टेस्ला में हायर हुआ है बिना कोई ग्रेजुएशन किए। भाई ऐसे एक्सेप्शंस बनते हैं। जी हाँ, आप लोग भी एक्सेप्शंस बन सकते हैं ये सारे स्किल्स सीख के, क्योंकि ये सारे मैंने पूरा रिसर्च किया है। रिसर्च करने के बाद ही मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सारे स्किल्स आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो भाई आप लोग को बस उठानी है अपने पेन और दुनिया को प्रूव करना है कि आप लोग एवरेज स्टूडेंट नहीं है। एट द एंड आपको ये नहीं पूछेगा कि आप लोग कौन सा कॉलेज से ग्रेजुएट किए हो, एट द एंड ये पूछेगा कि आप कितना कमाते हो। And that's my life and that's life my friends, कि आप लोग कितना कमाते हो वो मैटर करता है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।